हेलो स्टूडेंट्स, मैं डॉक्टर मीनाक्षी मीना। आज की आपकी क्लास बीए पार्ट फ़र्स्ट की क्लास है, जिसमें आपके सेक्शन है एच और जे। आज का हमारा टॉपिक है विवाह। विवाह क्या है? विवाह को दो विषम लिंगियों के पारिवारिक जीवन में प्रवेश करने की सामाजिक, धार्मिक अथवा कानूनी स्वीकृति को कहा जाता है। स्त्री पुरुषों व बच्चों को विभिन्न सामाजिक व आर्थिक क्रियाओं में सहगामी बनाना, संतानोत्पत्ति करना, उनका लालन पालन व समाजीकरण करना विवाह के प्रमुख कार्य हैं। विवाह के परिणाम स्वरूप माता पिता एवं बच्चों के बीच कई अधिकारों व दायित्वों का जन्म होता है। विवाह की परिभाषा कुछ समाजशास्त्रियों ने इस प्रकार दी है। लूसी मेयर के अनुसार विवाह की परिभाषा यह है कि वह स्त्री पुरुष का ऐसा योग है जिससे स्त्री से जन्मा बच्चा माता पिता की वैध संतान माना जाए। मजूमदार एवं मदान के अनुसार विवाह में कानूनी व धार्मिक आयोजन के रूप में उन सामाजिक स्वीकृतियों का समावेश होता है जो दो विषमलिंगियों को यौन क्रिया और उससे संबंधित सामाजिक आर्थिक संबंधों में सम्मिलित होने का अधिकार प्रदान करती है। डॉक्टर कापड़िया के अनुसार हिंदू विवाह एक संस्कार है। एक हिंदू अपने जीवन में विविध संस्कारों को संपन्न करता हुआ ही आगे बढ़ता है और अपने व्यक्तित्व को पूर्णता प्रदान करता है। हिंदुओं के लिए विवाह एक आवश्यक संस्कार एवं कर्तव्य माना गया है। हिंदू विवाह के उद्देश्य, पहला है धर्म या धार्मिक कार्यों की पूर्ति, दूसरा है प्रजा अथवा पुत्र प्राप्ति, तीसरा है रति आनंद, चौथा है व्यक्तित्व का विकास, पांचवा है परिवार के प्रति दायित्वों का निर्वाह, छठा है समाज के प्रति कर्तव्यों का निर्वाह। अब हम पढ़ेंगे हिंदू विवाह एक धार्मिक संस्कार के रूप में। हिंदू विवाह को एक धार्मिक संस्कार माना गया है। अब अब इस हम अपने अध्ययन में देखेंगे कि हिंदू विवाह एक धार्मिक संस्कार किस प्रकार है। हिंदू विवाह की प्रकृति धार्मिक है, यह एक धार्मिक संस्कार है। विवाह अनेक संस्कारों में से एक संस्कार माना गया है। यह गृहस्थ आश्रम का द्वार है। पहला, विवाह का धार्मिक आधार। हिंदू विवाह के उद्देश्यों में धर्म को प्रधानता दी गई है। प्रत्येक हिंदू के प्रतिदिन पंच महायज्ञ करना आवश्यक है और ये यज्ञ बिना पत्नी के पूर्ण नहीं माने जाते। विवाह का दूसरा उद्देश्य पुत्र प्राप्ति है, वही पिंडदान तर्पण द्वारा पितरों को नर्क से बचाता है। दूसरा है विवाह की अविच्छेद प्रकृति। हिंदू विवाह जन्म जन्मांतर का बंधन माना गया है, इसमें तलाक के लिए कोई स्थान नहीं है। तीसरा है ऋणों से उऋण होने के लिए आवश्यक। धर्मशास्त्रों में विवाह को स्वर्ग का द्वार माना गया है। गृहस्थ बनकर व्यक्ति अपने देव ऋण, पितृ ऋण, ऋषि ऋण से उऋण हो सकता है। धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष आदि पुरुषार्थ की पूर्ति भी विवाह द्वारा ही कर सकता है। चौथा है पतिव्रत का पतिव्रत का आदर्श। एक हिंदू स्त्री से ये अपेक्षा की जाती है कि वह पतिव्रत धर्म का पालन करे, स्वप्न में भी पर पुरुष का चिंतन न करे, पति ही उसका तीर्थ और ईश्वर है।
पांचवा है स्त्री के लिए एकमात्र संस्कार। एक हिंदू पुरुष अपने जीवन काल में विभिन्न संस्कार संपन्न करता है, किंतु हिंदू स्त्री के जीवन काल में विवाह ही एकमात्र संस्कार होता है। छठा, पत्नी के संबोधक शब्द। हिंदुओं में पत्नी को संबोधित करने के लिए सहधर्मचारिणी, धर्म पत्नी आदि शब्दों का प्रयोग किया जाता है, अर्थात पति के धार्मिक कार्यों में सहयोग प्रदान करने वाली। सातवां है धार्मिक अनुष्ठान व विधि विधान। विवाह के दौरान सप्तपदी, होम, कन्यादान, अग्नि परिणयन आदि प्रमुख विधि विधान किए जाते हैं जो अग्नि की साक्षी में होते हैं। आठवां है ब्राह्मणों की उपस्थिति। हिंदू समाज व्यवस्था में ब्राह्मणों को सर्वश्रेष्ठ माना गया है। विवाह का कार्य उन्हीं के द्वारा संपन्न किया जाता है। नवा है वेद मंत्रों का उच्चारण। विवाह के समय वैदिक रीति रिवाजों का पालन और वैदिक मंत्रों का उच्चारण किया जाता है। दसवां है अग्नि की साक्षी। ब्राह्मणों और वेदों की तरह अग्नि को भी पवित्र माना गया है। उसकी साक्षी में ही वर वधु विवाह बंधन में बंधते हैं। ग्यारहवां है कन्यादान। कन्यादान को शास्त्रों में श्रेष्ठ दान बताया गया है। इसे बहुत बड़ा पुण्य बताया गया है। यह एक पवित्र और धार्मिक कार्य है। धार्मिक आदेशों व निषेधों का महत्व। बारहवां है हमारा पॉइंट। हिंदू विवाह में एक विवाहित जोड़े के लिए अनेक धार्मिक कार्य करने के आदेश दिए गए हैं, जैसे विवाहित व्यक्ति को प्रतिदिन पंच महायज्ञ करना, दान देना, अतिथि सत्कार करना, ईश्वर का पूजा पाठ करना आदि। दूसरी ओर कुछ निषेध भी हैं, जैसे एक व्यक्ति को अपने गोत्र, प्रवर, सपिंडियों तथा विजातीय लोगों से विवाह नहीं करना चाहिए, ये अधार्मिक है। उपर्युक्त तथ्यों से हिंदू विवाह की धार्मिक प्रवृत्ति स्पष्ट हो जाती है। अब हम अध्ययन करेंगे कि हिंदू विवाह के कितने स्वरूप हैं, कितने प्रकार के होते हैं हिंदू विवाह। हिंदू विवाह के प्रमुख आठ स्वरूप हैं। पहला है ब्रह्म विवाह। यह विवाह सभी प्रकार के विवाहों में श्रेष्ठ माना गया है। मनु लिखते हैं, वेदों के ज्ञाता शीलवान वर को स्वयं बुलाकर वस्त्र आभूषण आदि से सुसज्जित कर पूजा व धार्मिक विधि से कन्यादान करना ही ब्रह्म विवाह है। दूसरा है दैव विवाह। गौतम व याज्ञवल्क्य ने दैव विवाह के लक्षण का उल्लेख इस प्रकार किया है। वेदों में दक्षिणा देने के समय यह यज्ञ करने वाले पुरोहित को अलंकारों से सुसज्जित करना ही दैव विवाह है। मनु लिखते हैं, संदर्भ सत्कर्म में लगे पुरोहित को जब वस्त्र और आभूषणों से सुसज्जित कन्या दी जाती है तो इसे दैव विवाह कहते हैं। तीसरा है आर्ष विवाह। इस प्रकार के विवाह में विवाह का इच्छुक वर कन्या के पिता को एक गाय और एक बैल अथवा इनके दो जोड़े प्रदान करके विवाह करता है। चौथा है प्राजापत्य विवाह। इसमें लड़की का पिता आदेश देते हुए कहता है, तुम दोनों एक साथ रहकर आजीवन धर्म का आचरण करो। पांचवा है असुर विवाह। मनु लिखते हैं, कन्या के परिवार व वालों व कन्या को अपनी शक्ति के अनुसार धन देकर अपनी इच्छा से लड़की या कन्या को ग्रहण करना असुर विवाह कहलाता है। छठा है गांधर्व विवाह। मनु कहते हैं, कन्या और वर की इच्छा से पारस्परिक स्नेह द्वारा काम और मैथुन भावों से जो विवाह किया जाता है उसे गांधर्व विवाह कहते हैं। वर्तमान में हम इसे प्रेम विवाह के रूप में मानते हैं।
सातवां है राक्षस विवाह। मनु कहते हैं, मार कर अंग छेदन करके, घर तोड़कर, हल्ला करती हुई, रोती हुई कन्या को बलात् हरण करके लाना राक्षस विवाह है। याज्ञवल्क्य कहते हैं, युद्ध में कन्या का अपहरण करके उसके साथ विवाह करना ही राक्षस विवाह है। आठवां है पैशाच विवाह। मनु कहते हैं, सोई हुई, उन्मुक्त, घबराई हुई, मदिरा पान की हुई, राह में जाती हुई लड़की के साथ बलपूर्वक कुकृत्य करके उसके पश्चात उसे विवाह करना पैशाच विवाह है। इस प्रकार के विवाह को सबसे निकृष्ट कोटि का माना गया है। तो ये थे हिंदू विवाह के आठ स्वरूप। आज की क्लास में इतना ही। नमस्कार।